नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ pradeep singh. भारतीय राजनीति के दो नेता उड़े तो रॉकेट की तरह, लेकिन कभी अपनी कक्षा में स्थापित नहीं हो पाए। इन दोनों नेताओं की बात करूंगा। इत्तेफाक से दोनों इस समय एक ही पार्टी में हैं। एक सज्जन जो है दूसरी पार्टी से घूमकर आए हैं और एक सज्जन इसी पार्टी में हैं और दूसरी पीढ़ी के नेता हैं। तो पहले बात करते हैं कांग्रेस के उस नेता की जो दूसरी पीढ़ी के नेता हैं। उनका नाम है sachinpilot. राजस्थान के हैं, आपको मालूम है, गुर्जर समाज से आते हैं। इनके पिता राजेश पायलट कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रहे। एक समय कांग्रेस अध्यक्ष पद का चुनाव सोनिया गांधी के खिलाफ लड़े थे, लेकिन उसके बाद उनकी एक सड़क दुर्घटना में मृत्यु हो गई और उसके बाद उनके बेटे जो जिनका राजनीति से उस समय कोई लेना देना नहीं था, पढ़ाई कर रहे थे, नौकरी कर रहे थे, कॉरपोरेट सेक्टर में थे, वो राजनीति में आ गए। तो नेता पुत्र हैं, ये सीधे जो है पैराशूट के जरिए राजनीति में आए। तो ज़मीनी हकीकत का कोई अंदाज़ा नहीं था और आते ही राजनीति में आते ही जो है 2004 में कांग्रेस की सरकार बन गई। उसके बाद उसमें 10 साल सरकार रही, उसमें मंत्री बन गए और गांधी परिवार के करीबी थे, राहुल गांधी के खास मित्रों में थे, इसलिए मंत्री भी बन गए। तो उनको सब कुछ मिलता गया जो और लोगों को बड़ा संघर्ष करके, बड़ी तप तपस्या करके मिलता है, वो बड़ी आसानी से मिल गया। और ऐसे लोगों को अक्सर ये गुमान हो जाता है कि वो बहुत बड़े नेता हैं, बड़े जनाधार वाले नेता हैं। sachinpilot ने अपने पूरे राजनीतिक करियर में सबसे ज़्यादा मेहनत की जब उनको प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया राजस्थान का 2018 के चुनाव से चार साल पहले, करीब चार साढ़े चार साल पहले। उस दौरान उन्होंने पूरे राजस्थान का दौरा किया, बहुत मेहनत की, ज़मीन पर काम किया और पार्टी को 2018 में विधानसभा का चुनाव जिताया। सरकार बनी, लेकिन वो मुख्यमंत्री नहीं बने। मुख्यमंत्री नहीं बने तो उसका कारण भी गांधी परिवार ही रहा। उनके मित्र उनका उतनी दूर तक साथ नहीं दे पाए या नहीं देना चाहते थे जितनी दूर तक sachinpilot चाहते थे। तो राजनीति में दो चीज़ें होती हैं, या तो आप में ताकत हो और ताकत से आप आपको जो लगता है कि आपका है वो आप हासिल कर लें, या धैर्यपूर्वक इंतज़ार करें समय आने का। sachinpilot में इत्तेफाक से या दुर्भाग्य से कहिए ये दोनों चीज़ें नहीं हैं। उनमें वो ताकत नहीं थी कि मुख्यमंत्री का पद ले सकते थे और इतना इतना धैर्य नहीं था कि इंतज़ार करते अपना समय आने का।
तो दुविधा में दोनों गई, माया मिली न राम। तो जब सरकार बनी तो उस समय प्रदेश अध्यक्ष थे, डिप्टी सीएम थे, उसके बाद उन्होंने बगावत कर दी जुलाई 2020 में। 18 में दिसंबर 2018 में सरकार बनी, अशोक गहलोत मुख्यमंत्री बने। हालाँकि अशोक गहलोत का उस चुनाव में, उस चुनाव की जीत में कोई योगदान नहीं था, लेकिन यही है राजनीति का खेल। और ख़ास तौर से कांग्रेस पार्टी में आला कमान यानी नेहरू गांधी परिवार जिसको चाहे वही पद पाता है। तो अशोक गहलोत को चाहती थी सोनिया गांधी, इसलिए हो गए। राहुल गांधी और ख़ास तौर से प्रियंका वाड्रा दोनों चाहते थे sachinpilot को मुख्यमंत्री बनाना, नहीं बनवा पाए। sachinpilot ने धैर्य नहीं दिखाया। उनको लगा कि उनके बूते, उनकी मेहनत के कारण सरकार आई है तो उनकी ताकत है, उन्होंने ज़्यादातर लोगों को टिकट दिलवाया है, उनके समर्थकों की संख्या ज़्यादा है, वो युवा नेता हैं, गांधी परिवार के करीबी हैं, इस नाते लोग उनका साथ देंगे, और उन्होंने बगावत कर दी। वो भूल गए कि अशोक गहलोत बड़े पुराने और घाघ नेता हैं। अशोक गहलोत को इस बगावत की भनक लग गई और उन, उस बगावत को उन्होंने विफल कर दिया। मेरा मानना है कि जुलाई अगस्त 2020 में ही sachinpilot की राजनीति खत्म हो गई। अब उनके सामने उस समय दो विकल्प थे, या तो उस बगावत को सफल बनाते और पार्टी तोड़ देते और सरकार गिरा देते, या फिर वो बगावत करके जो उनके और बहुत से साथियों ने किया वो भारतीय जनता पार्टी के साथ चले जाते, क्योंकि राजस्थान में अगर आपको राजनीति करनी है तो या तो आप कांग्रेस में हैं या आप भाजपा में हैं। sachinpilot ने अपनी असफल बगावत के बाद एक तरह से सरेंडर कर दिया, और सरेंडर कर दिया तो उनको कुछ नहीं मिला। उप मुख्यमंत्री का पद पहले जा चुका था, प्रदेश अध्यक्ष का भी पद जा चुका था, फिर से न तो मंत्री बनाए गए, न संगठन में कोई जिम्मेदारी मिली, न ही उनके लोगों को एकोमोडेट किया गया। बाकी के समय 2023 दिसंबर तक अशोक गहलोत ने सरकार उस तरह से चलाई जैसी वो चाहते थे। sachinpilot को खड़े होने की भी जगह उन्होंने नहीं दी और गांधी परिवार का साथ भी उनके किसी काम नहीं आया sachinpilot के। तो sachinpilot से ये जो देखिए, राजनीति में टाइमिंग का बड़ा महत्व होता है, आप कब कौन सा कदम उठाते हैं। पहली बात तो sachinpilot ने पूरी तैयारी के बिना बगावत की, वो टाइमिंग गलत साबित हुई। फिर उस बगावत की तो उस बगावत के बाद उन्होंने सरेंडर कर दिया, ये दूसरी गलती की। तीसरी गलती की कि जब धैर्य रखना था तब रखा नहीं, जब नहीं रखना चाहिए था तब धैर्य रखा। इंतज़ार करते रहे 2023 तक कि गांधी परिवार उनको कुछ दिला देगा, लेकिन अशोक गहलोत ठान कर बैठे थे कि sachinpilot को कुछ नहीं देना है।
अब कुछ नहीं पाने देना तो sachinpilot के खिलाफ लगातार बोलते रहे अशोक गहलोत और उनके लोगों को सत्ता से और संगठन से बाहर रखने में सफल हुए। sachinpilot के पास अपने पिता की राजनीतिक विरासत के अलावा और कुछ है नहीं। ये बात 2023 के विधानसभा चुनाव में साबित हो गई कि उन्होंने जो बगावत की थी वो असफल क्यों हुई, ये 2023 के चुनाव ने साबित कर दिया। वो अपने समाज, गुर्जर समाज के भी वोट अपनी पार्टी के लिए लाने में सफल नहीं हुए। नतीजा ये हुआ, कांग्रेस बुरी तरह से हार गई। और हारने के बाद उनका और कुछ नहीं होना था। जब जीतने के बाद, इतनी बड़ी जीत दिलाने के बाद कुछ नहीं हुआ तो हारने के बाद क्या होता? तो हारने के बाद उनके जले पर एक तरह से नमक छिड़कने का काम हुआ। उनको छत्तीसगढ़ का प्रभारी बना दिया गया। जैसे बहुत बड़ा जिम्मा दे दिया गया हो, बहुत बड़ी जिम्मेदारी या बहुत बड़ा पद दे दिया गया हो, इस तरह से। तो sachinpilot राजस्थान की राजनीति में ही नहीं, कांग्रेस की राजनीति में भी राजस्थान में हाशिए पर है और हाशिए से बाहर निकलने का उनके पास कोई साधन बचा नहीं। उन, उनके पास न तो उनका जनाधार जो नज़र आता था प्रदेश अध्यक्ष और डिप्टी सीएम रहते हुए वो नज़र आता है, न उनमें वो ऊर्जा और न ही उस तरह की आग नज़र आती है जो एक विद्रोही में होती है, और न वो गंभीरता नज़र आती है जो एक जनाधार वाले नेता में होती है। तो ये दोनों गुण उनमें नहीं हैं। तो उनकी आगे की राजनीति, उनके उनके भाग्य से कहिए या कांग्रेस के दुर्भाग्य से कहिए कि राजस्थान में उनके अलावा और कोई ऐसा नाम है नहीं जिसको कांग्रेस पार्टी भविष्य की दृष्टि से देख सके। अशोक गहलोत का ये आखिरी चुनाव था। अगले विधानसभा चुनाव तक मुझे नहीं लगता कि वो सक्रिय राजनीति में बने रहेंगे, या बने रहेंगे तो उनकी कोई बड़ी भूमिका होगी। लेकिन अशोक गहलोत अपनी लंबी पारी खेल चुके हैं। वो तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं और तीनों ही बार उनके मुख्यमंत्री रहते चुनाव हुआ और चुनाव हार चुके हैं। तो वो उनको जो करना था, और उम्र के लिहाज से भी अब उनके पास उनके पास सक्रिय राजनीति में बने रहने का ज़्यादा समय है नहीं। लेकिन sachinpilot के साथ उम्र भी है और उनकी महत्वाकांक्षा भी है, लेकिन उम्र और महत्वाकांक्षा होने से काम नहीं चलता है। गांधी परिवार जिसकी ताकत के भरोसे उनको लगता था कि कुछ मिलेगा, उसका उसका अपना वजन घटता जा रहा है, उसकी पार्टी पर अपनी पकड़ कमज़ोर होती जा रही है, जनता पर प्रभाव लगातार घटता जा रहा है। 2024 के लोकसभा चुनाव के बाद नेहरू गांधी परिवार का राजनीतिक वजूद रहेगा नहीं रहेगा, इस पर एक बड़ा सवालिया निशान है। ऐसे में sachinpilot के लिए आगे का भविष्य कोई बहुत उज्जवल नज़र नहीं आता। अब कोई चमत्कार हो जाए तो बात अलग है, वरना राजस्थान की राजनीति में, राजस्थान से बाहर उनकी कोई राजनीति है नहीं, और राजस्थान की राज, राजनीति में पिछले लगभग साढ़े तीन साल से वो अप्रासंगिक बन चुके हैं।
अचानक कैसे फिर से प्रासंगिक हो जाएंगे, इसका कोई रास्ता दिखता नहीं। अब दूसरे नेता की बात करते हैं। दूसरे नेता हैं पंजाब से। पहले वो भारतीय जनता पार्टी में थे, अब कांग्रेस में हैं। उनका नाम है navjotsinghsidhu. कॉमेडियन रहे हैं, क्रिकेटर रहे हैं, टेलीविज़न शो करते रहे हैं, उस उसी से उनकी लोकप्रियता रही है। भारतीय जनता पार्टी ने उनको दो बार चुनाव लड़ाया अमृतसर से और जिताया, तो उनको गलतफहमी हो गई कि वो बहुत बड़े जननेता हैं, बड़े जनाधार वाले नेता हैं। अब उनकी हालत यह है कि पंजाब में कांग्रेस के लोग उनसे ज़्यादा डरे हुए हैं, आम आदमी पार्टी, अकाली दल और बीजेपी के नहीं। वो अपनी ही पार्टी के लिए खतरा बने हुए हैं। उनका इस्तेमाल किया गांधी परिवार ने कैप्टन अमरिंदर सिंह को अपमानित कराने के लिए, उनको पद से हटाने के लिए, और उसके बाद उनको जो है किनारे कर दिया। हालांकि प्रदेश अध्यक्ष बनाया, लेकिन प्रदेश अध्यक्ष बनकर वो कुछ नहीं कर पाए, वो अपना विधानसभा का चुनाव हार गए। तो navjotsinghsidhu का कोई जनाधार है नहीं, हालांकि इस बीच में एक साल के लिए जेल भी हुआ है। तो navjotsinghsidhu का कोई अपना जनाधार है नहीं, इसके बावजूद उनके तेवर वही पुराने हैं। उनको लगता है कि वो सब कुछ बदल सकते हैं पंजाब की राजनीति में। और उन्होंने मोर्चा किसके खिलाफ खोला है? उनके विरोध में तीन पार्टियां हैं। आम आदमी पार्टी जो वहाँ सत्तारूढ़ दल है, अकाली दल जो उसके बाद की पार्टी है, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बाद की, और तीसरी भारतीय जनता पार्टी। तीनों को navjotsinghsidhu से कोई डर नहीं है। navjotsinghsidhu से अगर कोई डर रहा है तो कांग्रेस पार्टी। पंजाब कांग्रेस के लोगों का मानना है कि सिद्धू वो बाढ़ हैं जो खेत को ही खा रही है, तो वो कांग्रेस का नुकसान कर रहे हैं, वो कांग्रेस का एक समानांतर संगठन चलाने की कोशिश कर रहे हैं और बार-बार उनका जो है प्रदेश अध्यक्ष बाजवा से उनकी झड़प हो रही है। तो उनका संघर्ष इस समय कांग्रेस के अंदर ही चल रहा है, कांग्रेस के अपने ही साथियों के साथ चल रहा है। एक समय सिद्धू की हालत ये थी कि उनकी मांग जो है वो हर जगह से, कांग्रेस में नहीं आए थे तब तक आम आदमी पार्टी उनको लेना चाहती थी, लेकिन वो मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार से कम पर कुछ समझौता करने को तैयार नहीं थे। इसी शर्त पर कांग्रेस पार्टी में गए। कांग्रेस पार्टी में उनको उम्मीद थी कैप्टन अमरिंदर सिंह को हटवाने में मदद करेंगे वो गांधी परिवार की, तो उसके बाद उनको मुख्यमंत्री बना दिया जाएगा। लेकिन पार्टी में उनका इतना विरोध था कि चाह कर भी गांधी परिवार उनको बना नहीं सका मुख्यमंत्री। प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया। प्रदेश अध्यक्ष बनते हुए उन्होंने पार्टी की लुटिया डुबो दी। इतनी बड़ी हार कांग्रेस पार्टी की पंजाब में इससे पहले कभी नहीं हुई जितनी बड़ी हार सिद्धू के प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए हुई। तो ये दो ऐसे नेता हैं जो जब शुरू हुए, जब चले तो बिल्कुल रॉकेट की चाल चले।
लगा कि ये तहलका मचा देंगे, राजनीति को बदल देंगे, लेकिन थोड़ी दूर उड़ने के बाद ये दोनों अपनी कक्षा से भटक गए, अपनी कक्षा में स्थापित नहीं हो पाए। और नतीजा आज ये है कि ये अपनी पार्टी के लिए लाइबिलिटी है और अपनी पार्टी के विरोधियों के लिए असेट है। आने वाले समय में इनका कोई राजनीतिक भविष्य कम से कम मुझे तो दिखाई नहीं देता। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।